नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mahendra Dogney, motivational speaker और Life coach, और लेकर आ गया हूं आप सभी के लिए एक ऐसी जबरदस्त क्लास जिसके लिए आप लोग बहुत ज्यादा इंतजार भी कर रहे थे और कई बार fundamental analysis की भी बात होती है। क्लास नंबर है 89 और ये आपके जीवन की बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस में हो सकती है। तो आप लोग इसको शेयर कर लो, सेव कर लो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अभी तक 88 क्लास आ चुकी है और यदि ये क्लासेस आपने नहीं देखी है तो देख लीजिए, क्योंकि ये हमारी प्लेलिस्ट पर उपलब्ध है। देख, अब ध्यान से समझिएगा कि आज हम fundamental analysis सीखने वाले हैं। अभी तक जितनी भी क्लासेस हुई है ना वो टेक्निकल्स के बारे में थी, ठीक है, कि टेक्निकल्स को कैसे देखते हैं, उन्हें कैसे रीड करते हैं, चार्ट, कैंडल स्टिक पैटर्न और बहुत सारी चीजें देखते थे। लेकिन आज मैं आपको सिखाने वाला हूं कि यदि आपको कोई स्टॉक लेना है और आप यदि चाहते हैं कि उसका fundamental analysis करें तो किस प्रकार से एक बेसिक fundamental analysis करके आप खुद अच्छे स्टॉक चुन सकते हैं और बहुत सारी चीजें आप देख सकते हैं। तो अब देखिए ये क्लास शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि हम लोग मॉन्क ट्रेडर कम्युनिटी है। पांच चीजें हमेशा याद रखते हैं कि आपको पेशेंसफुल बने रहना है, आपको हमेशा ही कंसिस्टेंसी के साथ काम करना है, आपको डिसिप्लिन में बने रहना है, लालच नहीं करना, ईगो नहीं करना है। आप सभी को पता होगा कि हमारी एक मई से नए क्लासेस शुरू हो रहे हैं। गुरुकुल का जो फोर्थ सीजन है वो शुरू हो रहा है। जिस भाई बहन को ज्वाइन करना है रात को नौ बजे से साढ़े दस ग्यारह बजे तक रहता है ये। यदि आपको ज्वाइन करना है तो इसमें बहुत सारी चीजें हम लोग बताते हैं। अच्छा, कई लोगों को लगता है कॉल टिप देते हैं क्या, या फिर कोई स्टॉक सजेशन करते हैं? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, कोई कॉल टिप नहीं मिलती, कोई स्टॉक सजेशन नहीं। हम STOCK MARKET काम कैसे करता है, आप सीखते कैसे उसको, ए टू जेड सारी चीजें सिखाते हैं। इसमें लाइव क्लास होती है STOCK MARKET के बारे में, कैश मार्केट के बारे में, option buying, option selling, price action, demand supply, Fibonacci, बहुत कमाल की चीजें सिखाते हैं। अच्छा, ये तो सिखाते हैं, उसके अलावा हेल्थ के बारे में सिखाते हैं, mind management, emotional intelligence, meditation और भी बहुत सारी चीजें सीखते हैं, तो मजा आएगा। अभी क्या है कि समर स्पेशल ऑफर चल रहा है, 60% का डिस्काउंट है। यदि आप लोग इसको ज्वाइन करना चाहते हैं थ्री ट्रिपल नाइन में इसको ज्वाइन कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और ज्वाइन कर लीजिए। एक में से एक क्लास से शुरू हो जाएगी और एप्लीकेशन का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में, वहां से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब ध्यान से समझिएगा कि दो प्रकार से लोग निवेश करने को देखते हैं यदि वो पर्सनल टर्म पर आते हैं। देखिए, वैसे तो जितने भी निवेश आपके होते हैं वो किसी एक्सपर्ट से या सेबी रजिस्टर्ड जो एक्सपर्ट रहते हैं उन्हीं के साथ करना चाहिए, लेकिन कई लोग अभी खुद से सीखने लगे हैं, खुद से सीख के और चीजें स्टॉक खरीदते हैं या फिर एनालिसिस करते हैं। तो अब देखिए, एक तो हो गया कि रैंडमली आपने कुछ भी पिक कर लिया, किसी ने कुछ बता दिया या आपने मन से सोच लिया, उस प्रकार से आपने पिक कर लिया, ठीक है, अच्छी बात है, हो गया वो चीज है, ठीक है। लेकिन यदि हम देखिए देखा कि किस प्रकार से लोग दो प्रकार से जो है स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं और उसके बाद जो है वो एनालिसिस करके अपने लॉजिक लगाकर उसको करते हैं। अच्छा, ये जो video है कोई भी स्टॉक सजेशन नहीं है, क्योंकि इसमें मैं एक दो स्टॉक के आपको कंपैरिजन करके दिखाऊंगा, तो बिल्कुल भी ये मत समझिएगा कि मैं कोई सजेशन दे रहा हूं कि उनको बाय या सेल करना है, बिल्कुल भी नहीं, ऐसा कोई सजेशन नहीं रहेगा। सिर्फ आपको पढ़ाई के हिसाब से मैं उसके कंपैरिजन बताऊंगा कि fundamental analysis कैसे करते हैं। तो निवेश करने के लिए लोग दो ट्रिक्स का इस्तेमाल करते हैं, दो चीजों का इस्तेमाल करते हैं। या तो कई लोग जो हैं वो टेक्निकल एनालिसिस करते हैं और टेक्निकल एनालिसिस करने के बाद जो है वो अपने निवेश को करते हैं। कई लोग टेक्निकल नहीं करते, सिर्फ FUNDAMENTAL पर भरोसा रखते हैं और fundamental analysis करके अपने स्टॉक को पोर्टफोलियो बनाते हैं और निवेश करते हैं अपने पैसे को। लेकिन अब देखिए, समझिएगा मेरी बात को, कई लोग सिर्फ बोलते हैं अरे भैया टेक्निकली अच्छा है, FUNDAMENTAL अच्छा नहीं है। कई लोग बोलते हैं अरे FUNDAMENTAL अच्छा है, टेक्निकल कुछ नहीं होता। भैया जब सीखने को मिलता है दोनों सीख लेते हैं ना, तो FUNDAMENTAL भी सीख लेते हैं, टेक्निकल भी सीख लेते हैं। अब टेक्निकल तो बहुत दिनों से सीख ही रहे थे, FUNDAMENTAL को आज हम एडवांस में देखेंगे और बहुत गजब गजब की चीजें देखेंगे। शुरुआत में हो सकता है कि आपको थोड़ा सा अजीब लगे, लेकिन सीखिएगा, बहुत ही आसान है, अच्छे से सिखा दूंगा, ठीक है। तो fundamental analysis के थ्रू स्टॉक कैसे पिक करते हैं लोग, टेक्निकल एनालिसिस पे तो बहुत सारी क्लासेस बनाई है, आप लोग देख सकते हैं। आज fundamental analysis देखेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले यहां पर क्या देखते हैं या बेसिक चीज क्या होती है, पहले बेसिक से समझते हैं। थोड़ी क्लास बड़ी हो सकती है, बिल्कुल चिंता मत कीजिएगा, जैसे कि आप हमेशा प्यार देते हैं वैसे ही दीजिए, कमेंट, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ये सब चलते रहना चाहिए, ठीक है। तो आपको हमेशा वैल्यू इन्वेस्टमेंट पर फोकस करना चाहिए। अब देखिए होता क्या है, जब भी आप अपना पैसा कहीं पर निवेश करते हैं, अब मान लीजिए कि एक छोटा सा एग्जांपल लेते हैं कि आप शाम को सब्जी लेने के लिए गए या सुबह सब्जी लेने के लिए। जब सब्जी लेने के लिए जाते हैं आप 150 रुपए खर्च करते हैं हर रोज मान लीजिए सब्जी लेने के लिए। वहां पर आप भटों को देखते हैं, है ना, भिंडी को देखते हैं, आपने भी करेला लिया उसको भी देखते हैं, कड़वा होता है उसके बाद भी देखते हैं कि ये कहीं और खराब ना निकल जाए जबकि वो खुद ही कड़वा है, मिर्ची को देखते हैं। तो हर चीज को 50-100 रुपए भी आप कहीं पर दे रहे हैं, दे रहे हैं तो आप चाहते हैं कि उसके एवज में आपको वैल्यू मिले। यदि वैल्यू नहीं मिलती है तो आप क्या करते हैं, उस चीज में अपना पैसा निवेश नहीं करते हैं। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि आप 50-100 रुपए, 150 रुपए, 500 रुपए की चीज को लेने के लिए इतना बारीकी से देखते हैं, इतनी गौर से देखते हैं, इतनी डिटेल से देखते हैं कि आपको उस चीज की वैल्यू मिल रही है कि नहीं। तो जब वैल्यू मिलती है, आपको लगता है कि हाँ वैल्यू मिल रही है, तो ही आप निवेश करते हैं। वो 50-100 रुपए तभी आपकी जेब से निकलते हैं, नहीं तो नहीं निकलते। ऐसे ही मान लीजिए कोई व्यक्ति कार खरीदने के लिए जा रहा है, तो कार कब खरीदता है भैया? वो कोशिश करता है कि मैं सारी चीजें अच्छे से एनालिसिस कर लूं, ये कंपनी की ये सुविधा है, इसकी ये सुविधा है, इसमें ये नहीं है, इसमें ये नहीं है, फिर फाइनली आप एक कार लेते हैं। ऐसे ही जब आप गोल्ड में निवेश करते हैं तो क्या देखते हैं कि यार भैया रेट कम मिल रहा है कि नहीं। भैया गोल्ड तो हमेशा के लिए ही वैल्यूएबल है, लेकिन उसका रेट कम मिल जाए तो मजा आ जाए। जैसे अभी सड़सठ अड़सठ हजार की वैल्यू पर चल रहा है, क्या आप लोग टॉप पर जब गोल्ड चल रहा है तो खरीदना चाहते हैं? जब मजबूरी बनती है कि अब घर में शादी आ गई, कोई कार्यक्रम आ गया, तभी व्यक्ति खरीदता है, नहीं तो फिर क्या करता है, जब भाव नीचे आता है तब खरीदता है। ऐसे ही जब आप सब्जी खरीदने जाते हैं, कपड़े खरीदने जाते हैं, तो आप क्या देखते हैं भैया? कपड़े में भी यही देखते हैं। कई लोग जब ब्रांड पहनते होंगे तो ब्रांड में क्या देखते हैं कि भैया वो मेरे हिसाब से कंफर्ट है कि नहीं, है ना, प्राइस मेरे रेंज में आ रहा है कि नहीं, बहुत सारी चीजें आप देखते हैं और उसके बाद जो है अपना पैसा निवेश करते हैं। तो सबसे पहले जब भी आप STOCK MARKET या जीवन में कहीं भी जब भी आप पैसा लगाते हैं तो सबसे पहले आप क्या करते हैं, वैल्यू देखते हैं कि उस चीज की उतनी वैल्यू है कि नहीं जितना आप उसके लिए पे कर रहे हैं। तो नॉर्मली क्या होता है, कार में, सब्जी में, कपड़ों में वो चीज आपको समझ में आ जाती है, लेकिन जब आप स्टॉक सिलेक्शन की बारी आती है तो समझ नहीं पाते, क्योंकि ये थोड़ा सा ब्रॉड एरिया हो जाता है, यहां पर आपने कभी पढ़ाई नहीं की होती है, कपड़े, कार, ये सारी चीजें तो आपने डेली देखी होती, सब्जी ये तो डेली देखी होती, तो आपको पता चल जाता है ये वाला भट्टा अच्छा है, ये वाला सेवफल अच्छा है, ये वाला अंगूर अच्छा है, ये वाला नहीं है अच्छा, अरे ये तो सड़ा गला है, इसको नहीं लेना है। तो ऐसे ही कंपनीज में होता है जब आप स्टॉक को सिलेक्शन कर, सेलेक्ट करने के लिए जाते हैं कि भाई ये वाली कंपनी अच्छी लग रही है, इसके सारे चीजें अच्छी है, तो वो सड़ा हुआ है, अच्छा है, कितना फ्रेश है, कितना ताजा है, ये सारी की सारी चीजें आपको कंपनी के अंदर भी देखनी होती है। आपको कैसे देखते हैं आज हम यही सीखने वाले हैं। तो अब ध्यान क्या रखना है कि इन्हें लेने से पहले भी आप क्या करते हैं, वैल्यू देखते हैं। तो भैया जब स्टॉक सेलेक्ट करने की बारी आती है तो आप क्यों नहीं वैल्यू देखते, आपको देखना चाहिए। फिर अगली चीज आपको क्या ध्यान देना चाहिए कि पीयर कंपैरिजन करना चाहिए। जैसे प्लॉट लेने से पहले, फ्लैट लेने से पहले या कार लेने से पहले आप करते हैं, तो सबसे पहले तो आपको वैल्यू मिलना चाहिए। ये बात आपको याद रखना है कि जो भी शेयर आप लेंगे, स्टॉक लेंगे, उसका वैल्यू मिलना चाहिए, ठीक है, उसकी इज्जत होनी चाहिए, उसका उतना वैल्यू होना चाहिए जितना आप पे कर रहे हैं। दूसरा, आप अपने उसके कॉम्पिटिटर से थोड़ा सा देखेंगे कि जैसे मान लीजिए आपने टाटा की कार खरीदनी तो आप महिंद्रा के साथ भी कंपेयर करेंगे, आप हुंडई के साथ भी कंपेयर करेंगे, आप मारुति के साथ भी कंपेयर करेंगे। तो आप जब भी कोई प्रोडक्ट लेते हैं तो दूसरी तीन चार चीजों के साथ कंपेयर करते हैं। जैसे प्लॉट लेते हैं आप लोग या घर लेते हैं तो आप क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं कि यार भैया ये वाला प्लॉट लूंगा तो वो वाली कॉलोनी में तो इतने भाव में मिल रहा है, लोकेशन अच्छी है, अच्छा उसमें तो अच्छा नहीं है यार, उसमें तो बेकार है, वहां पर लोकेलिटी अच्छी नहीं है, वहां पर सिक्योरिटी नहीं है। इस प्रकार से आप कंपेयर करते हैं। तो पहला तो वैल्यू मिलना चाहिए, इस चीज को आपको नोटिस करना है STOCK MARKET के अंदर शेयर में भी। दूसरा कि उसी इंडस्ट्री में और कंपनीज क्या कर रही है, और चीजें क्या कर रही है, है ना, और प्रोडक्ट कैसे बिहेव कर रहे हैं, उनका प्राइसिंग क्या है, वो भी आप कंपेयर कर सकते हैं। इसको बोलते हैं पीयर कंपैरिजन, ठीक है। तो जैसे आप प्लॉट का, फ्लैट का, घर का, कार का, इनका पीयर कंपैरिजन हमेशा करते रहते हैं कि वो तो देखो इतना देता है, ये तो दे ही नहीं रहा। वैसे ही स्टॉक में भी करना है या कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा, आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है, अब यहां से चालू हो जाती है, अब ध्यान से समझिएगा। अब आप या तो एक कॉपी पेन ले लीजिए और मेरे साथ साथ आप लिखते जाइए, आपको बड़ा मजा आएगा, गारंटी के साथ कह रहा हूं। आज इस क्लास को देखने के बाद आपके बहुत सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, और डाउट तो क्लियर हो ही जाएंगे, साथ ही साथ आपको मजा आएगा कि यार आज तो सीखने में मजा आ गया, ठीक है। तो सबसे पहली चीज यहां से शुरू होती है कि आपको किसी भी कंपनी का जो है, जो भी आप स्टॉक लेने वाले हैं, सबसे पहले उसका इंट्रिंसिक वैल्यू देखिए। इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है? यदि आपका इंट्रिंसिक वैल्यू सही नहीं है और आप उस पर शेयर खरीद रहे हैं तो आप पहली ही बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं। तो सबसे पहले आप चाहे टेक्निकल एनालिसिस कर रहे हैं या fundamental analysis कर रहे हैं, सबसे पहले आप जाइए और देखिए कि उसका इंट्रिंसिक वैल्यू सही है कि नहीं। अब इंट्रिंसिक वैल्यू क्या हमको दिखाता है या क्या होता है, तो इंट्रिंसिक वैल्यू जो होता है फेयर वैल्यू कहलाता है। फेयर वैल्यू क्या है, है ना, कोई चीज आपको मार्केट में सस्ते में मिल रही है या महंगे में मिल रही है, ये आपको पता चलेगा उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से। आप ध्यान से सुनना, क्या होता है कि मान लीजिए कि कोई एप्पल जो है वो जब किसी व्यक्ति ने लगाया, उसमें जितनी भी मेहनत की, उसके हिसाब से जो भी प्राइस हुआ, तो मान लीजिए कि सौ रुपए किलो का उसका इंट्रिंसिक वैल्यू आया, ठीक है, सौ रुपए का इंट्रिंसिक वैल्यू आया। अब मार्केट में सबको पता है ऑलमोस्ट कि ये एप्पल का जो भाव है वो सौ रुपए किलो है। अब ध्यान से सुनना, लेकिन वो बिक रहा है मान लीजिए डेढ़ सौ रुपए किलो में, ठीक है। तो ये इंट्रिंसिक वैल्यू क्या थी, सौ रुपए थी, और सौ रुपए इंट्रिंसिक वैल्यू है, सारा भाव लगा के प्रॉफिट निकाल के भी सौ रुपए आया, लेकिन अभी वो जो एप्पल है वो बिक रहा है डेढ़ सौ रुपए में। तो डेढ़ सौ रुपए में यदि सौ रुपए का एप्पल बिक रहा है तो क्या हो गया, ये इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा का हो गया। सुनना मेरी बात को, सौ रुपए की वैल्यू है उसकी, लेकिन अभी बिक रहा है डेढ़ सौ में, मतलब क्या हो गया, वो एप्पल इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर बिक रहा है, ठीक है। अब मान लीजिए कि एप्पल बिक रहा है सत्तर रुपए में, तो ये क्या बिक रहा है, इंट्रिंसिक वैल्यू से, ये बिक रहा है इंट्रिंसिक वैल्यू से कम में या नीचे की ओर बिक रहा है। इसका क्या मतलब होता है कि भैया अब जो चीज जितने की थी उससे सस्ते में बिक रही है। और कई बार ऐसा होता है सेवफल का भाव या एप्पल का भाव जो है कई बार बढ़ता है, बहुत ऊपर चला जाता है, कई बार बहुत नीचे भी आ जाता है। तो नीचे आता है तो हम कहते हैं भैया आप खा लो जब तक सस्ता है, और ऊपर जाता है तो हम कहते हैं भैया अभी रोक दो, दूसरे फल खा लो, दूसरी चीजें खा लो। तो इसी प्रकार से होता है। तो शेयर में भी ऐसा ही होता है कि इंट्रिंसिक वैल्यू रहती है, मतलब एक मेन प्राइस रहता है, उस प्राइस से वो ऊपर है या नीचे है हमें यह देखना होता है, और इसी से पता चल जाएगा कि आपको वो शेयर अभी लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो पहली कड़ी यही हो गई, इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना। अब निकालते कैसे हैं, बहुत ही सिंपल है। तो मैंने आज की पूरी क्लास के लिए दो शेयर के एग्जांपल लेके रखे हैं, उसी पे मैं सारी चीज सिखाऊंगा। तो पहला शेयर है रिलायंस का और दूसरा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का। अब ध्यान से देखिएगा, यहां पर मैंने एग्जांपल ले लिया है रिलायंस का और यहां पर एसबीआई का एग्जांपल ले लिया। इधर अभी एसबीआई रखा है और इधर रिलायंस रखा है। तो सबसे पहले हम एसबीआई को देख लेते हैं कि एसबीआई का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या चल रहा है। अब मेरी बात को ध्यान से समझना, इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने की बहुत ही सिंपल सी ट्रिक है। आप गूगल पे जाइएगा और गूगल पे लिखेगा SBI share intrinsic value, Reliance share intrinsic value, HDFC bank intrinsic value. तो इंट्रिंसिक वैल्यू जब आप लिखेंगे ना तो उसी पर मेन फ्रंट पे रिजल्ट आ जाएगा। कैसे आ जाएगा, यहां पर ये दो पट्टी दिख रही है, शायद आपको नहीं दिख रही होगी, मुझे दिख रही है, मैं नंबर बता दूंगा इस पर पढ़ के कि क्या लिखा हुआ है। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है और उसका करंट भाव क्या चल रहा है, बस उससे उसको कंपेयर करना है। उससे ज्यादा है तो इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा है, नहीं खरीदना है। उससे कम है तो फिर क्या होगा कि भैया ठीक है खरीदने लायक है, लेकिन और भी फैक्टर है वो अपनी हम आगे देखेंगे। लेकिन सबसे पहले यहां से कंपैरिजन करेंगे कि इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा या कम है। तो सबसे पहले देखते हैं कि एसबीआई का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है। तो एसबीआई का इंट्रिंसिक वैल्यू यहां पर दिखा रहा है सत्रह सौ सत्यासी रुपए, सत्रह सौ सत्यासी रुपए इसका इंट्रिंसिक वैल्यू दिखा रहा है। अब हम देखते हैं कि उसका करंट भाव क्या चल रहा है। तो करंट भाव क्या चल रहा है, सात सौ तिरपन रुपए, ठीक है। अब सत्रह सौ तिरासी सत्यासी रुपए के करीब उसका क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू है, मतलब इसकी इज्जत कितनी है, सत्रह सौ सत्यासी रुपए। लेकिन अभी ये कितने पे बिक रहा है, कितने पे चल रहा है, ये चल रहा है अभी मात्र सात सौ तिरपन रुपए में। मतलब ये इंट्रिंसिक वैल्यू से क्या है, काफी नीचे है, काफी नीचे है। इसका मतलब कि एक अच्छी पोजीशन पर कोई भी व्यक्ति इसको बाय करना चाहे तो फिर वो कर सकता है। फिर से बता रहा हूं, स्टॉक सजेशन नहीं है, ये इस प्रकार से देखा जाता है। चलो रिलायंस का देखते हैं। तो रिलायंस का इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, रिलायंस का जो इंट्रिंसिक वैल्यू है वो है सत्ताईस सौ छिहत्तर रुपए, सत्ताईस सौ छिहत्तर रुपए इसका इंट्रिंसिक वैल्यू है। लेकिन अभी रिलायंस कहां चल रहा है, तो अभी रिलायंस चल रहा है उनतीस सौ उनहत्तर रुपए पर। अब देखो दोनों एग्जांपल मिल गए, एक में क्या है इंट्रिंसिक वैल्यू से बहुत कम है शेयर का प्राइस, और एक में क्या है इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा है। इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है यहां पर रिलायंस का सत्ताईस सौ छिहत्तर, एक अच्छा प्राइस बता रहा है। इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे मिलता है तो फिर लेने की बात करना चाहिए। लेकिन यहां पे करंट भाव क्या चल रहा है उनतीस सौ उनहत्तर रुपए, इसका मतलब कि इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर चल रहा है। तो किसी भी व्यक्ति को अभी खरीदना या खरीदना चाहता है या सोचता है तो वो इंट्रिंसिक वैल्यू से उसको ऊपर दिखेगा, तो वो क्या बोलेगा कि नहीं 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 अभी नहीं खरीदना है, अभी तो इंट्रिंसिक वैल्यू के ये काफी ऊपर है, जब नीचे आएगा तब मैं सोचूंगा। तो पहली स्टेप समझ में आई। पहली स्टेप क्या करना है, आपको जो भी शेयर के बारे में स्टडी करना है, जानकारी लेना है, सबसे पहले देखो उसका इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है। इंट्रिंसिक वैल्यू निकालने के लिए गूगल पर जाइए, शेयर का नाम लिखिए और लिखिए कि उसका इंट्रिंसिक वैल्यू चाहिए, उसका आ जाएगा। फिर आप क्या कीजिए, उसका करंट भाव देखिए, उससे मैच कीजिए, ऊपर है तो इंट्रिंसिक वैल्यू से ऊपर है, स्टॉप बोलिए अभी नहीं, और नीचे है तब आप देख सकते हैं उसकी चाल को। अब अगला सेकंड स्टेप क्या है उसको देखिएगा। सेकंड स्टेप में आपको क्या देखना है, उसका मार्केट कैप देखना है, मतलब मार्केट कैपिटलाइजेशन देखना है, कितना कैपिटल है, टोटल पूंजी क्या है उस कंपनी की। तो कुल पूंजी जिससे आप उस कंपनी को खरीद सकते हैं उसको बोलते हैं टोटल मार्केट कैप। ये भी अभी मैं दिखाने वाला हूं, ठीक है। अब क्या होता है, थोड़ा सा लॉजिकली समझिएगा। सबसे पहले आपने इंट्रिंसिक वैल्यू देख लिया, इंट्रिंसिक वैल्यू से आपको पता चल गया पहले ही कि भैया खरीदने लायक है कि नहीं है। नीचे है तो हम पहला सोचेंगे, ऊपर है तो नहीं सोचेंगे। दूसरी बात कि जब आपको पता चलता है कि किसी कंपनी का कैपिटल बहुत बढ़िया है, बहुत बड़ा है, इसके पास कुल पूंजी बहुत ज्यादा है, तो क्या होता है, यदि छोटी कंपनी छोटी कंपनी है तो आपका क्या होगा कि बड़ा रिस्क है। समझना मेरी बात, यदि मतलब छोटी कंपनी कैसे कि उसका मार्केट कैप बहुत कम है, मतलब मान लो कि 500 करोड़ है, 700 करोड़ है, 1000 करोड़ है, तो इसके हिसाब से क्या हो गया कि भैया वो छोटी कंपनी है। छोटी कंपनी में जब आप निवेश करेंगे और यदि उसके कॉम्पिटिटर के पास बहुत ज्यादा पैसा होगा तो वो तो उसको दबा देगी, उसको खत्म कर देगी। तो इसके हिसाब से आपको क्या समझना है कि यदि छोटी कंपनी है तो उसमें बड़ा रिस्क होगा, और यदि मार्केट कैप उसका बहुत बड़ा है तो उसमें कम रिस्क है, मतलब जो आपका पैसा डूबने के चांसेस है share market में वो कम हो जाते हैं। जैसे मान लीजिए कि हम दो एग्जाम्पल के साथ फिर से देखते हैं। एग्जाम्पल क्या है, वही है, एक में रिलायंस है, इसमें एसबीआई है, दोनों ही बड़ी कंपनी है। तो यहां पर अब fundamental analysis है, अभी आप लोग सोच रहे होंगे मैंने ये कहां से निकाला, तो समझिएगा, आपके पास यदि फायर्स है, यदि आपके पास जीरोधा है, यदि आपके पास ग्रो है, तो वहां पर जो भी आप शेयर खोलेंगे, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस प्रकार की पूरी की पूरी जानकारी आपको वहां पर आ जाएगी। ये कोई नया नहीं निकाला है मैंने, ये जीरोधा, ग्रो, फायर्स, कोई भी आपके पास कोई भी डीमेट अकाउंट यूज कर रहे हो वहां से आप लोग इसको देख सकते हैं। तो उसके नीचे जब भी आप शेयर लिखेंगे, उसको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन वहां पर आ जाएगी। मैं आपको पढ़ के दिखाता हूं कि कैसे दिखते हैं। तो सेकंड पॉइंट क्या हो गया, पहला इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना सीख लिया, दूसरा क्या है मार्केट कैपिटल इनका कितना है। अब देखिएगा ध्यान से कि यहां पर इनका मार्केट कैप यहां पर लिखा हुआ है। अब आपको छोटे अक्षर है तो दिख नहीं रहा होगा, मैं पढ़ के दिखा देता हूं यहां पर। तो यहां पर देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख। तो यहां पर क्या हो गया बीस लाख चौदह हजार एक सौ चालीस करोड़ रुपए का इसका मार्केट कैप है। एक दो करोड़, पांच सौ करोड़, छह सौ करोड़ की बात नहीं हो रही है। यहां पर किसकी बात हो रही है? बीस लाख चौदह हजार करोड़, मतलब ये तो बहुत बड़ी कंपनी है। और वाकई में रिलायंस तो मतलब देश की सबसे बड़ी कंपनीज में से एक है, ठीक है। इसके बाद यहां पर एसबीआई का देखते हैं कि एसबीआई का क्या है। तो एसबीआई का कितना है? छह लाख इकहत्तर हजार छह सौ छाछठ करोड़ का इसका मार्केट कैप है। मतलब ये दोनों कंपनी मार्केट के जो कैपिटलाइजेशन की बात होती है, कैपिटल की बात होती है, पूंजी की बात होती है, तो इसमें बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज है। तो जब आप किसी कंपनी में निवेश करते हैं तो वहां पर पहले यह देख लें कि उसका मार्केट कैप कितना है। यदि बड़ा है और आप निवेश करने की सोच रहे हैं तो दो प्लस पॉइंट आ गए, एक इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे हो गया, एक मार्केट कैप आपका ठीक ठाक हो गया, ठीक है। सिंपल सी बात है, मतलब वो अच्छी कंपनी है, बड़ी कंपनी है, ठीक है, आप उसके बारे में सोच सकते हैं। दो चीजें हो गई क्लियर और कंप्लीट। तीसरी चीज आपको देखना है, कुछ रेशो होते हैं, वो रेशोज को पढ़ना आना चाहिए। अब वो रेशो क्या होते हैं, कई बार बहुत आसानी से सिखाया जा सकता है, मैं भी आसानी से सिखाऊंगा, लेकिन उसकी डेप्थ में जाके सिखाएंगे। तो तीन प्रकार के रेशो आप देख सकते हैं, एक पी रेशो, एक पीबी रेशो और एक डेप्थ रेशो। तीन रेशो देखिए, और भी होते हैं लेकिन बहुत ज्यादा देखने की जरूरत नहीं है। आप ये तीन को देखिए, उसके बाद आप कहेंगे तो और एडवांस क्लास बना देंगे इसके ऊपर, फिर वो भी समझा देंगे आप, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं हम पी रेशो क्या होता है और कहां से देखते हैं वो भी बताऊंगा मैं, ठीक है। तो ये पीई रेशो का मतलब होता है आप प्राइस में भाग देते हैं ईपीएस का। अब ये प्राइस कहां से देखते हैं और ईपीएस कहां से देखते हैं, मैं ये सब बताऊंगा आपको, ठीक है। पर इस बात को समझ लीजिए कि जब किसी भी शेयर के टोटल जो प्राइस प्राइस है, मतलब अभी रिलायंस मान लो अट्ठाईस सौ उनतीस सौ चल रहा है, तो उसमें आप उसके ईपीएस का भाग देंगे तो वहां पर क्या आ जाएगा, उसका पीई रेशो हो जाएगा, आ जाएगा। और पीई रेशो क्यों देखा जाता है, किस काम में आता है, तो कितना रुपए लगाने पर आपको कितना रुपए मिलेगा, इस चीज को देखने के लिए आप पीई रेशो देखते हैं। आपने कई बार कई सारे वीडियोस में देखा होगा कि अरे पीई रेशो देखा करो, पीई रेशो, बस पीई रेशो देख लो और कंपनी को खरीद लो। तो ये पीई रेशो क्या होता है, कई बताते नहीं है लोग, मतलब उनको खुद को या तो हो सकता है पता नहीं हो या उन्होंने स्टडी नहीं की हो कि ये पीई रेशो है क्या। पी रेशो का मतलब होता है कि आप कितने रुपए लगाएंगे और उस पर आपको कितना रुपए मिलेगा। तो मान लीजिए एग्जांपल के लिए कि किसी कंपनी का पी अभी चल रहा है पंद्रह रुपए, तो इसका मतलब यह होता है कि आपको एक रुपए कमाने के लिए कंपनी में पंद्रह रुपए लगाने पड़ेंगे। समझ लो, सिंपल सी बात है। यदि किसी कंपनी का जो पीई रेशो है वो मान लीजिए पंद्रह चल रहा है, इसका मतलब है कि यदि आपको उस कंपनी से एक रुपए कमाना है तो एक रुपए कमाने के लिए आपको पंद्रह रुपए लगाने पड़ेंगे। चलो इसको सीख लेते हैं कि कहां से देखा जाता है। सिंपल है, प्राइस में टोटल इसका भाग देते हैं ईपीएस का। अब कैसे देते हैं यहां से भी मैं दिखा देता हूं। ये देखिए यहां पर लिखा रहता है प्राइस, ये किसी कंपनी का प्राइस होता है। जैसे रिलायंस का प्राइस क्या है, यहां पर रिलायंस का प्राइस है उनतीस सौ सतहत्तर रुपए जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। और इसका ईपीएस जो है यहां पर लिखा होता है, ये लिखा रहता है इसका ईपीएस, ये ईपीएस एक सौ तीन रुपए है, है ना, एक सौ तीन रुपए के करीब है। जब आप इसमें इसका भाग देंगे तो इसमें रिजल्ट आएगा इसका पीई रेशो। पीई रेशो कौन सा होता है, यहां पर लिखा है, ये बॉक्स में लिखा है पीई रेशो, ठीक है। तो ये लिखा है पीई रेशो कितना, अट्ठाईस दशमलव सात आठ, तो ये है अट्ठाईस दशमलव सात आठ।
इसका मतलब क्या है, मतलब समझने की कोशिश करना है आपको। मतलब यह है कि यदि आपको रिलायंस में एक रुपए कमाना है, प्रॉफिट की ओर जाना है और एक रुपए कमाना है, तो उसके लिए आपको अट्ठाईस रुपए निवेश करने पड़ेंगे। ठीक है, अब इसी प्रकार हम एसबीआई का पी रेशो देखते हैं। तो एसबीआई का प्राइस क्या चल रहा है अभी? एसबीआई का प्राइस चल रहा है सात सौ तिरपन रुपए बटे ईपीएस क्या है इसका, ईपीएस है इकहत्तर दशमलव कुछ है, तो इकहत्तर मान लेते हैं। तो इसका पी रेशो क्या आ रहा है, लगभग दस के करीब आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, अब ध्यान से समझना, यही चीज आपको समझना है। रिलायंस में यदि आपको एक रुपए कमाना है तो उसके लिए आपको अट्ठाईस रुपए अठहत्तर पैसे के करीबन लगाना पड़ेगा। लेकिन यदि आपको एसबीआई से एक रुपए कमाना है तो उसके लिए आपको दस ही रुपए लगेंगे। यही बात को आपको समझना है, यही होता है पीई रेशो। अब कई लोग पूछते हैं कि पीई रेशो क्या होना चाहिए, तो डिपेंड करता है कंपनी टू कंपनी पर भी डिपेंड करता है, उनके पीयर का क्या चल रहा है वो भी डिपेंड करता है, है ना। लेकिन ऐसा कहा जाता है या माना जाता है कि यदि पीई रेशो जितना कम हो उतना अच्छा है, मतलब माइनस में तो नहीं होना चाहिए, मतलब एक से कम तो नहीं होना चाहिए, लेकिन जितना कम है उतना अच्छा होना चाहिए होता है। जैसे मान लीजिए बीस से कम है या पंद्रह से कम है या दस से कम है और कोई कंपनी का बाकी जो फैक्टर है, जो चीजें हम बता रहे हैं वो भी ठीक है, तो फिर बढ़िया है। जैसे मान लीजिए कि एक है पीई रेशो, इसका मतलब क्या हो जाएगा कि उस कंपनी में एक रुपया कमाने के लिए एक रुपया ही लगाना है। किसी कंपनी का दो है पीई रेशो, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि आपको यदि एक रुपया कमाना है तो दो रुपए लगाना पड़ेगा। तो यहां पर आपको दो एग्जांपल से समझा दिया मैंने कि यदि रिलायंस में आपको अभी की स्थिति में पीई चल रहा है अट्ठाईस, इसका मतलब यदि रिलायंस से आपको एक रुपया कमाना है तो अट्ठाईस रुपए तो भैया लगाना पड़ेगा, और यदि एसबीआई में आपको एक रुपया कमाना है तो दस रुपए लगाना पड़ेगा। अब इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जितना अच्छी कंपनी उसका जितना पीई कम आ गया, इसका मतलब कि आपके पास निवेश के चांसेस बढ़ जाएंगे, आप कम पूंजी में भी ज्यादा निवेश कर पाएंगे और प्रॉफिट के चांसेस आपके बढ़ सकते हैं। और जब पीई रेशो बढ़ जाता है, इसका मतलब मार्केट टॉप कर रहा होगा या उसका प्राइस बहुत ओवर वैल्यू हो गया होगा, बहुत आगे बढ़ गया होगा। उस समय में क्या होता है कि आप यदि निवेश करते हैं तो आपको हो सकता है कि मार्केट रिवर्स करे, उसके बाद आपको नुकसान भी हो जाता है। या आपको इस बात को समझना है कि आप जब पीई रेशो कम है और तब निवेश करते हैं तो आप मान लीजिए इसमें भी एक लाख रुपए है आपके पास, इसमें भी एक लाख रुपए है, दोनों में एक एक लाख रुपए निवेश कर रहे हैं, लेकिन इसमें एक लाख में प्रॉफिट जो कमाएंगे वो इसके अपेक्षा में कम होगा आपको प्रॉफिट रिलायंस में। क्यों? क्योंकि इसका पी रेशो कितना है अट्ठाईस। इसका मतलब क्या हुआ कि आप जब पैसा लगाएंगे अपना टोटल तो अट्ठाईस रुपए पर आपको एक रुपए मिलेगा और यहां पर दस रुपए पर भी एक रुपए मिल जाएगा। तो इस बात को समझना है, ठीक है। तो ये पी रेशो जितना कम होता है उतना अच्छा रहता है और बीस के नीचे है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब अगली बात क्या देखना है, अगला जो रेशो देखना है आपको वो देखना है पीबी रेशो। वो पीई रेशो था, ये पीबी रेशो है, ठीक है। अब पीबी रेशो क्या होता है और ये क्या काम करता है, चलो इसको देखते हैं। तो पीबी रेशो क्या करता है कि यदि कंपनी आज ही बंद हो जाती है, कोई कंपनी बड़ी है और आज वो बंद हो जाती है, तो एक शेयर के बदले आपको कितना रुपए अब मिलेगा, है ना। ये बुक वैल्यू पर होता है। बुक वैल्यू क्या होती है मैं आपको समझाता हूं, उसको निकालते कैसे वो भी बताता हूं, ठीक है। ये बुक वैल्यू पर निर्भर करता है। तो पीवी रेशो क्यों देखना जरूरी है कि आज आपके पास किसी कंपनी के शेयर है मान लीजिए, और वो कंपनी आज शट हो रही है, बंद हो रही है, तो आपके पास शेयर तो पड़े हुए हैं, आपको रुपए भी मिलेगा। तो एक शेयर पर आपको कितना रुपए मिलेगा वापस, क्योंकि भैया कम मिलेगा, हो सकता है कम मिलेगा वो तो, और कम मिलेगा इसका मतलब क्या हुआ कि कितना मिलेगा ये भी तो पता होना चाहिए। तो चलो देखते हैं, तो यहां पर इसको निकालने का क्या तरीका होता है वो देखते हैं। तो पीबी रेशो, जैसे अभी जो है पीबी रेशो एसबीआई का चल रहा है, हाँ ये बुक वैल्यू जो चल रही है वो चल रही है 373, तो ये ही है एसबीआई के शेयर का प्राइस अभी चल रहा है पांच सौ बयानवे रुपए और पी बुक वैल्यू जो चल रही है इसकी 373 चल रही है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि आज एसबीआई कंपनी बंद हो जाती है, ऐसा नहीं होगा लेकिन मान लीजिए बंद हो जाती है, तो आपका जो पांच सौ बयानवे रुपए का शेयर है जिसने भी आज लिया होगा उसको तीन सौ तिहत्तर रुपए ही मिलेंगे। ये बात आपको समझना है। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए, हाँ तो यहां पर देखिए, तो यदि कंपनी बंद हो गई तो आपको एसबीआई के एक शेयर के बदले पांच सौ बयानवे में आपने खरीदा था, मान लीजिए बंद हो गई कंपनी, तो आपको तीन सौ तिहत्तर रुपए ही मिलेंगे। इसी को बोलते हैं पीबी रेशो या बुक वैल्यू पर निकलता है, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होता है, प्राइस में आपको भाग देना होता है बुक वैल्यू का, तो यहां पर आ जाता है पीबी रेशो। ये देखिए यहां पर आ गया, ठीक है। और ये दिखता कैसे है, ये कहां पर दिखता है, अच्छा ये कितना होना चाहिए, तो यदि पीबी रेशो किसी कंपनी का एक या दो है तो बहुत अच्छी बात है, चार पांच छह सात है पीबी रेशो, मतलब वो थोड़ा सा खराब है, खराब कह सकते हैं, मतलब ज्यादा बड़ा हुआ है पीबी रेशो, मतलब आपको जब कंपनी बंद हो गई कभी तो आपको बहुत कम रुपए मिलेंगे उस पर रिटर्न, तो ये बात समझिए, रिटर्न तो कुछ मिलेगा नहीं, मतलब उल्टा आपको और नुकसान ही हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देखते हैं रिलायंस का पीबी रेशो क्या है, तो यहां पर पीबी रेशो निकालने के लिए उनतीस सौ सतहत्तर हमने लिखा, और उनतीस सौ सतहत्तर में पीबी रेशो निकालने के लिए हमने क्या किया, बुक वैल्यू, बुक वैल्यू यहां पर कितनी है इसकी, तो यहां पर देखिए यदि रिलायंस कंपनी को आज किसी व्यक्ति ने खरीदा उनतीस सौ सतहत्तर रुपए में और कल यदि रिलायंस कंपनी बंद हो जाती है तो उसको कितना रुपए मिलेगा, एक हजार सत्तावन रुपए। ये इसका है पीबी रेशो। और इसको निकालते कैसे हैं, दो हजार नौ सौ सतहत्तर में आपको भाग देना है एक हजार सत्तावन का, तो यहां पर देखिए यहां पर पीबी रेशो आता है, ये लिखा हुआ है पीबी रेशो, यहां पर आप खुद देख सकते हैं। तो पीबी रेशो कितना है, टू पॉइंट टू ये। तो ये बात आपको समझना होगा कि बुक वैल्यू, इसका मतलब आपको यदि कंपनी बंद होती है तो इतना रुपए आपका लगा हुआ है, लेकिन इतना ही मिलेगा, आधा ही मिलेगा, इसको समझिएगा। तो ये भी जितना कम है उतना बढ़िया है, फायदेमंद है। एक या दो है तो बहुत ही अच्छी बात है भैया, सात आठ नौ दस गुना है तो वो तो बहुत दिक्कत वाली बात हो जाएगी। आप यदि कंपनी बंद होती है कभी भी फ्यूचर में तो आपको क्या ही मिल जाएगा बुक वैल्यू पर, ठीक है, इस बात को समझिएगा। इसी प्रकार एसबीआई का भी देख सकते हैं आप, यहां पर क्या है कि हाँ, एसबीआई का तो अभी मैंने बताया था कि सात सौ तिरपन के करीब इसका भाव चल रहा है और इसका बुक वैल्यू जो है तीन सौ इकहत्तर रुपए ही है, मतलब लगभग लगभग वही डेढ़ से दो के करीब का इसका पीबी रेशो होगा, मतलब आपको आधे के करीब ही पैसा मिलेगा, इस बात को याद रखिएगा। अगला जो है, अगला जो है आपको डेप्थ रेशो देखना है, ठीक है। डेप्थ रेशो क्या होता है, डेट रेशो क्या होता है, इस बात को समझिएगा। तो डेट जो होता है वो क्या होता है, कंपनी जिन व्यक्तियों से उधार लेती है उसको बोलते हैं डेटर, ठीक है। अब इक्विटी होल्डर कौन होते हैं, कंपनी के मालिक होते हैं। मान लीजिए आपने रिलायंस का शेयर खरीदा तो आप कौन है, मालिक। लेकिन लेकिन रिलायंस कंपनी जो है वो कहीं कहीं से उधार भी लेगी, जब उनको काम पड़ेगा तो कहीं कहीं बैंक से या किसी से भी उधार लेगी, बहुत बड़ा अमाउंट उधार लेगी, तो वो आपके कर्जदार हो गए, मतलब आप उनके कर्जदार हो गए, आपके, आपने उनसे कर्ज लिया है, तो वो रेशो जो है वो भी कम होना चाहिए। और जितना कम है, मतलब एक के नीचे है तो बहुत अच्छी बात है, एक के ऊपर भी है लेकिन कम है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत बड़ा हुआ कर्ज है तो वो दिक्कत वाली बात होगी, ठीक है। तो मान लीजिए कि यदि डेट टू इक्विटी रेशो जो है वो 1.5 है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक रुपए पर डेढ़ रुपए का कर्ज कंपनी ने लिया है। सिंपल सी बात है कि यदि किसी कंपनी का डेट टू इक्विटी रेशियो जो है 1.5 है, दिखा रहा है वहां पे, अभी दिखाऊंगा कैसे दिखता है। तो यदि 1.5 है इसका मतलब यह है कि कंपनी ने क्या किया है, उसके पास एक रुपए है, है ना, जो कि शेयर, शेयर धारकों से लिया हुआ है या शेयर, शेयर के बदले, तो एक शेयर जो है या एक रुपए की जो वैल्यू है उस पर कंपनी ने डेढ़ रुपए का क्या लिया है, लोन लेकर रखा है। आप सोचकर देखिए ना खुद ही कि कंपनी जितना ज्यादा लोन लेगी तो वो तो शेयर धारकों के लिए दिक्कत वाली बात होगी ना, कि कभी भी यदि आपका लोन बढ़ जाता है टोटल प्राइस से तो वो तो कंपनी बिकने की कगार पर आ जाएगी। तो इसलिए भैया बिजनेस धंधा बढ़ाने के लिए लोन तो लेना ही पड़ता है। चलो मान लिया मार्केट से पैसा तो उठाना ही पड़ता है, लेकिन वो टोटल जो मार्केट जो उनका पैसा है, मतलब जितना उनका टोटल पैसा है उससे यदि ज्यादा कर्ज बढ़ता है तो वो दिक्कत वाली बात हो सकती है, इसलिए ये रेशो भी ज्यादा बढ़ा हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब बेस्ट डेट टू इक्विटी कितना होगा, जितना कम होगा उतना अच्छा होगा। चलो हम इसको एग्जांपल से दिखा देते हैं। तो एग्जांपल देखते हैं फिर से रिलायंस का, दो ही एग्जांपल लिए। तो यहां पर देखिए ये वाली लाइन में यहां पर डेट टू इक्विटी रेशियो लिखा हुआ होगा और यहां पर लिखा होगा एसबीआई का। तो एसबीआई का डेट टू इक्विटी रेशियो क्या है, देखिए 1.5, वही कि एक रुपए के बदले एक डेढ़ रुपए का जो कर्ज है एसबीआई ने ले रखा है। लेकिन रिलायंस का देखो कितना बढ़िया, रिलायंस ने एक रुपए के बदले 0.12 का ही डेट टू इक्विटी रेशियो है। इसका मतलब इसने कर्ज बहुत कम ले रखा है, मतलब इसमें जो आपका पैसा है वो निवेश करना सेफ है एसबीआई के बदले। एसबीआई में भी सेफ है, ऐसा नहीं है कि एसबीआई में कोई दिक्कत वाली बात है, लेकिन यदि दोनों में कंपेयर करें तो यहां पर क्या दिख रहा है हमको, रिलायंस में ज्यादा सेफ दिख रहा है, है ना, लेकिन ये इंट्रिंसिक वैल्यू पर ज्यादा चल रहा है। ये बहुत सारी चीजें कंपेयर करना पड़ता है। तो ये आपको समझ में आया होगा, इसको बोलते हैं डेट टू इक्विटी रेशियो। इसके बाद क्या देखना होता है आपको, प्रमोटर की होल्डिंग देखना होता है। अब देखिए जिस व्यक्ति ने कंपनी को बनाया है, ऊपर लेकर गया है, जिस जिनकी कंपनीज है, उनकी यदि होल्डिंग होल्डिंग जो है ज्यादा से ज्यादा होगी, इसका मतलब क्या होगा कि भैया वो अपनी कंपनी में खुद ही इंटरेस्टेड है। और यदि कम होती जा रही है, मान लीजिए हर साल या हर तीन महीने में चार महीने में कम होती जा रही है, तो क्या होगा इसका मतलब कि भैया वो कोई तो दिक्कत में है उनकी कंपनी, उनको खुद को भरोसा नहीं है अपनी कंपनी पर। तो आपको क्या देखना होगा कि भैया बड़े इंस्टीट्यूशन जो है वो क्या कर रहे हैं, ठीक है, या म्यूचुअल फंड कंपनीज क्या कर रहे हैं, या जो प्रमोटर है वो क्या कर रहे हैं। अब उसको कैसे देखते हैं, इसको भी इसी के नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहां पर सारी की सारी चीजें लिखी आ जाएगी। जैसे रिलायंस का है ना, उसी को और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहां पर ये शेयर होल्डिंग पैटर्न लिखे हुए हैं। यहां पर देखिए सबसे पहले प्रमोटर ने पिछले तीन महीने में क्या किया, तो सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ये तीन चार महीने में प्रमोटर ने क्या किया, तो प्रमोटर वहीं का वहीं खड़ा हुआ है। देखो पिछले तीन महीने पहले भी वहीं पर खड़ा हुआ था, पचास दशमलव दो और यहां पर 50.30, मतलब बढ़ा ही लिया है अपनी होल्डिंग को, उल्टा और बढ़ा ही लिया है, ठीक है। रिटेल और अदर क्या कर रहे हैं, ठीक है, इनसे तो कोई दिक्कत नहीं है। फॉरेन इंस्टीट्यूशन क्या कर रहे हैं, तो फॉरेन इंस्टीट्यूशन भी कहीं वहीं कहीं खड़े हुए, थोड़े बहुत बेचे, लेकिन ऑलमोस्ट वही बाईस पे ही खड़े हुए। म्यूचुअल फंड कंपनीज क्या कर रही है, पहले जो है सिक्स पॉइंट फाइव सिक्स था निवेश, अब सिक्स पॉइंट नाइन सेवन हो गया, मतलब बढ़ा ही दिया है। तो सीधी सी बात आपको यहां से यह भी समझ में आता है कि बड़े लोग इस कंपनी में इंटरेस्टेड है या नहीं, खुद कंपनी का मालिक इस कंपनी में इंटरेस्टेड है नहीं। तो कंपनी का मालिक यदि अपनी बढ़ा रहा है, मतलब होल्डिंग्स बढ़ा रहा है, इसका मतलब क्या, उसको पता है कि भैया मेरी कंपनी में कुछ तो बड़ा होने वाला है। और जब फॉरेन इन्वेस्टर जो है एफ I I, D I I, तो ये लोग भी जब अपने होल्डिंग्स को बढ़ाते हैं, होल्डिंग्स को बढ़ाते हैं किसमें, कंपनी के अंदर, तो इसका मतलब क्या होता है कि भैया कुछ अच्छा होने वाला है। जैसे एसबीआई के अंदर भी देखो प्रमोटर का कितना है 57.49 और यहां पर भी बढ़ाया ही है। इसके बाद रिटेलर छोड़ दो, फॉरेन इंस्टीट्यूशन ने भी क्या किया है, अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है यहां पर, है ना। और म्यूचुअल फंड कंपनी में थोड़ा सा कम किया है, लेकिन वहीं पर है, ज्यादा कम नहीं किया है। तो इससे हम क्या समझ सकते हैं कि प्रॉपर चल रहा है सारी चीजें और हम इसमें सोच सकते हैं इसमें निवेश करने के बारे में, ठीक है। तो ये चीज एक देख सकते हैं fundamental में। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है बैलेंस शीट, ठीक है। कंपनी की थोड़ी सी बैलेंस शीट भी देखना पड़ेगा कि कंपनी कर क्या रही है। तो बैलेंस शीट के अंदर तीन प्रकार की चीजें आप देख सकते हैं। पहली चीज क्या देख सकते हैं कि उसका रेवेन्यू और प्रॉफिट कैसा चल रहा है। अब ये दोनों क्या होता है भाई, रेवेन्यू मतलब होता है कि टोटल उसने कितनी अर्निंग की है, मतलब टोटल उसने कितने का बिजनेस किया है। और प्रॉफिट मतलब आपको पता ही है कि अर्निंग जो टोटल बिजनेस से प्रॉफिट कमाया, मतलब अर्निंग की है, वो चीज अलग होती है। मान लीजिए कि मैंने इस साल मान लीजिए दस लाख रुपए कमाया, तो दस लाख मेरा प्रॉफिट तो नहीं हुआ, ये तो मेरी अर्निंग हुई है। तो अर्निंग मतलब कि रेवेन्यू कितना जनरेट किया आपने, है ना, और प्रॉफिट अलग होगा। अब जो लास्ट में बचेगा सब टैक्स वैक्स भरने के बाद, वो मेरा प्रॉफिट कहलाएगा। तो सिंपल सी चीज है कि आपको रेवेन्यू और प्रॉफिट दोनों बढ़ते हुए क्रम में दिखना चाहिए। तो चलिए इसके लिए मैं आपको एक वेबसाइट पर लेकर चलता हूं, बहुत ही सिंपल है, वहां पर हम सारी की सारी चीजें देख सकते हैं। तो ये है स्क्रीनर डॉट इन, यहां पर आप बहुत शानदार सारी चीजें देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम रिलायंस का एग्जांपल देखते हैं। रिलायंस के अंदर तो यहां पर आपको इस प्रकार से आ जाएगा, आप सर्च में जाकर रिलायंस या किसी भी कंपनी का ढूंढ सकते हैं डेटा। तो सबसे पहले हमको क्या देखना है कि भैया कंपनी ने सेल कितना किया है, मतलब टोटल बेचा कितना है, टोटल पैसा घर कितना है, वो देखते हैं। तो यहां पर ये सेल लिखा हुआ है, यहां पर देखिएगा, और सेल जो है हर तीन तीन महीने के हिसाब से यहां पर दिया हुआ है कि सेल देखो यहां पर एक सौ सत्रह, ये एक सौ उनचास, एक सौ उनतालीस, एक सौ सरसठ, तो ये धीरे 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 करके आप देख रहे होंगे ये बढ़ रहा है। तो बढ़ रहा है मतलब क्या बढ़ रहा है, इनका जो सेल है वो धीरे धीरे करके बढ़ ही रहा है, घट नहीं रहा है। तो इसका मतलब क्या होता है कि चलो भैया ठीक है, ये कंपनी बेच तो पा रही है, ये तो बढ़िया बात है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि कंपनी बेच पाती है कई सारी चीजें, लेकिन मतलब बेच तो दिया लेकिन घर प्रॉफिट नहीं ला पा रही है, मतलब उनके खर्चे ज्यादा हो रहे हैं। तो हमको यह भी देखना पड़ेगा कि भैया कंपनी जो है वो क्या कर रही है, यहां पर रेवेन्यू तो अच्छा जनरेट कर रही है लेकिन बचा कुछ नहीं पा रही। कई बार कंपनी ऐसा करती है, तो प्रॉफिट भी देखना पड़ेगा। तो प्रॉफिट कहां देखेंगे, उसी के जस्ट नीचे। तो ये सेल हो गया। अब यहां पर आएंगे तो यहां पर नेट प्रॉफिट देखेंगे। अब हम देखेंगे नेट प्रॉफिट क्या हो रहा है, तो यहां पर चौदह हजार करोड़ है ना, एक करोड़ में यदि हुआ तो चौदह हजार करोड़, चौदह हजार करोड़, तेरह हजार करोड़, पंद्रह, बीस, अठारह, उन्नीस, पंद्रह, सत्रह, इक्कीस, अठारह, उन्नीस, उन्नीस। तो मतलब कंसिस्टेंटली ये एक प्रॉफिट पर बढ़ी हुई है या अटकी हुई है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन प्रॉफिट कमाते जा रही है, इसमें माइनस में नहीं जा रहा, मतलब नीचे डिक्लाइन तो नहीं हो रहा है, इतनी बात तो हमको समझ में आ रही है हर तिमाही में, ठीक है। तो इस बात को याद रखना है, ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो यहां पर हमने एक चार्ट बना के बता दिया आपको कि रेवेन्यू क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए और प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए। ऐसी कंपनी है तो बहुत बढ़िया चीज है, ये हमको समझ में आता है। अगली चीज क्या देखना है हमको, अगली चीज देखना है बैलेंस शीट के अंदर कि टोटल एसेट्स क्या हो रहे हैं और लाइबिलिटीज के साथ क्या हो रहा है। अब यदि आपने कॉमर्स नहीं पढ़ा है तो डरने वाली बात नहीं है। तो एसेट्स का मतलब होता है आपकी संपत्तियां, संपत्ति क्या होना चाहिए, हम हमेशा आपके पास बढ़ना चाहिए, और लाइबिलिटीज मतलब जो आपकी उधारियां हैं, देनदारियां हैं, वो आपकी क्या होना चाहिए, वो कम होती जानी चाहिए। सीधी सी बात है। मान लीजिए कि आपके पास घर है, बंगला है, गाड़ी है, जो भी चीज है, तो वो बढ़ना चाहिए कि कम होना चाहिए? बिल्कुल बढ़ना चाहिए। लेकिन यदि आपके पास किसी को देने के लिए लोन है, है ना, आपको बैंक में लोन देना है, इसको लोन देना है, उसको उधारियां चुकाना है, तो वो आपकी बढ़ना चाहिए घटना चाहिए? घटना चाहिए। तो सीधी सी बात है, असेट्स क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए, और लाइबिलिटीज क्या होना चाहिए, कम होते जाना चाहिए। तो ये भी हम कहां से चेक कर सकते हैं, ये भी हम यहीं से चेक कर सकते हैं कि भैया एसेट्स क्या हो रही है और लाइबिलिटीज क्या हो रही है। तो यहां पर हम देख सकते हैं कि एसेट्स और लाइबिलिटीज में क्या हो रहा है, यहां पर देखिएगा, ठीक है। ये देखिए टोटल लाइबिलिटीज जो है, अब लाइबिलिटीज में आप देख सकते हैं कि लाइबिलिटीज के अंदर कमी आ रही है, बढ़ रही है। तो यहां पर तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ बासठ, चार हजार पांच, सॉरी पांच सौ पांच, ये बढ़ रही है। देखिए यहां पर लाइबिलिटीज जो है, यहां पर किसकी लाइबिलिटीज, रिलायंस की लाइबिलिटीज देख रहे हैं। तो यहां पर टोटल लाइबिलिटीज जो है वो हर तीन महीने में यहां पर क्या होती जा रही है, बढ़ते जा रही है। लेकिन क्या उसी के साथ उसके असेट्स भी बढ़ रही है, ये भी देखना पड़ेगा। तो उसके नीचे आएंगे तो धीरे से नीचे आएंगे, यहां पर देखेंगे तो यहां पर आप देखिएगा कितनी शानदार बात हुई कि यहां पर धीरे धीरे करके तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ बासठ, चार सौ अट्ठाईस, पांच सौ, और यहां पर धीरे धीरे करके उसकी क्या हो रही है, असेट्स भी बढ़ते जा रही है। मतलब लाइबिलिटीज तो बढ़ ही रही है, लेकिन साथ ही साथ असेट्स भी बढ़ती जा रही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहां पर एक और चीज होती तो मजा आ जाता कि असेट्स बढ़ रही है लेकिन लाइबिलिटीज भी धीरे धीरे करके कम होती जाती, तो और ये मजेदार चीज हो जाती, बढ़िया चीज हो जाती। तो यदि ये भी हो रहा है, अब इसमें एक नेगेटिव पॉइंट क्या हो जाएगा, यदि मान लीजिए कि इसकी लाइबिलिटीज बढ़ती जा रही है और असेट्स धीरे धीरे कम होती जा रही है, तो ये एक नेगेटिव पॉइंट कहलाएगा। बहुत ही लॉजिकल चीज है यार, ये तो आप खुद ही सोचकर देखिए। और कंपनी को आप अपने खुद के ऊपर देख लीजिए कि यदि आपके पास पहले कार है, फिर आपने बंगला ले लिया, फिर आपने खेती ले ली, फिर आपने प्लॉट ले ली, फिर आपने और बिल्डिंग बना ली, है ना, ये आपका काम चल रहा है। लेकिन धीरे धीरे करके आपके वो थोड़े थोड़े कहीं कहीं आपको ब्याज भी भरना पड़ रहा है। मान लीजिए इस बैंक से उधार ले लिया, उस व्यक्ति से उधार ले लिया, उस व्यक्ति, तो ये तो चलो ठीक है कि आपकी असेट्स भी तो बढ़ रही है, है ना, लाइबिलिटीज बढ़ रही है, लेकिन आपकी असेट भी बढ़ रही है। किसी एक उसको बेच के जब उसका भाव बढ़ जाएगा तो आप हो सकता है सारी चुका दे। लेकिन यदि इसका उल्टा हो जाए कि आपका यहां का लोन बढ़ रहा है, वहां का लोन बढ़ रहा है, वहां का लोन बढ़ रहा है, वहां का लोन बढ़ रहा है, और अब आपके घर पे क्या हो रहा है, आपकी कार बिक रही है, आपका बंगला बिक रहा है, आपकी गाड़ी बिक रही है, उधर लोन बढ़ते जा रहा है, तो ये तो उल्टी कहानी हो गई ना। तो इस चीज को समझने के लिए आप अपना खुद का एग्जाम्पल ले सकते हैं, उससे बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और एक और चीज है कि आपको बैलेंस शीट के अंदर ये देखना है कि कैश फ्लो जो है कंपनी का बढ़ रहा है कि घट रहा है, और उसको भी आप यहीं पर चेक कर सकते हैं। ये देखिए ये कैश फ्लो लिखा हुआ है और ये जो नेट कैश फ्लो है ये देखिएगा यहां पर बढ़ा, यहां पर बढ़ा, लेकिन ये दो तीन महीने चार महीने में यहां पर घटता हुआ नजर आया, इसके बाद ये फिर बढ़ता हुआ नजर आया। तो कैश फ्लो भी कंपनी के पास क्या होना चाहिए कि बढ़ता हुआ नजर आए या कैश फ्लो रहे तो वो कंपनी जो है बहुत अच्छी कंपनी कहलाती है ना। कैश फ्लो घटता हुआ या माइनस में हमेशा नहीं रहना चाहिए, इस बात को भी रखना, ध्यान रखना है। कैश फ्लो का मतलब कि कंपनी के पास कैश कितना है, है ना, कैश फ्लो क्या है कंपनी का, वो भी अच्छा होगा, वो भी स्ट्रांग होगा तो कंपनी और मजेदार दिखाई देगी। ठीक है, ये बात आप समझ गए। इसके अलावा अब इतनी चीजें तो मेन हो गई, आप लोगों ने ये बात समझ ली होगी। अभी वीडियो हो सकता है थोड़ा सा बड़ा हो गया और टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, इसको दो तीन बार देखेंगे ना आपको मजा आएगा, बहुत ज्यादा सीखने को मिलेगा। अब इसके बाद आप क्या देख सकते हैं, कंपनी का बिजनेस क्या है। अब देखिए ये बहुत छोटी छोटी चीजें लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है कि उस बिजनेस की लोगों को नीड है कि नहीं है, उसका फ्यूचर क्या है, उस कंपनी ने मोनोपोली क्रिएट की है क्या, उसके कॉम्पिटिटर कौन कौन है। ये छोटी छोटी सी बातें जब आप देखेंगे तो आपको और समझ में आएगा। जैसे मान लीजिए कि कोई कंपनी है, उसके पास उसका कैश फ्लो बहुत बड़ा है और वो बहुत बड़ी कंपनी है। अब कोई छोटी सी कंपनी शुरू हुई, यदि बड़ी कंपनी को छोटी कंपनी को दबाना है या खत्म करना है तो क्या करेगी, मोनोपोली क्रिएट करने के लिए उसके पास पैसा है वो उसका यूज कर सकती है। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, जब जियो मार्केट में आया था अपनी सिम लेकर तो सभी को लग रहा था अरे क्या क्या कर लेगा, कोई बड़ी बात नहीं, ठीक है एयरटेल है, आइडिया है, बहुत सारी कंपनी थी उस टाइम में। लेकिन जब जियो आया तो जियो ने क्या किया, सबको तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया। आप सोचिए आइडिया जैसी कंपनी, डोकोमो, टाटा जैसी कंपनी, बड़ी बड़ी कंपनी जिनके बड़े नाम है, वो कंपनीज भी जियो के सामने नहीं टिक पाई और उसने मोनोपोली टाइप में क्रिएट कर ली, मतलब एक शत्र राज हो गया। तो आपको लगता जरूर है कि अरे नहीं नहीं क्या कर लेगी, लेकिन भैया देखते ही देखते लोगों के बिजनेस खत्म हो जाते हैं। देखिए एयरटेल और आइडिया कितनी बड़ी बड़ी कंपनी थी, लेकिन जियो के आने के बाद इनका बिजनेस टोटल लगभग खत्म हो गया। तो ये कंपनीज जो होती है इसी प्रकार से एक दूसरे को खत्म करने के लिए इस प्रकार की स्ट्रेटेजीज अपना सकती है। तो आप जब भी किसी कंपनी में निवेश करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि उसका बिजनेस क्या है, उस बिजनेस की लोगों को नीड कितनी है, या दूसरा कोई कॉम्पिटिटर आया है क्या, उस कंपनी का फ्यूचर क्या है, मोनोपोली क्या क्रिएट कर रही है वो, या कॉम्पिटिटर कौन कौन है। ये सारी की सारी चीजें भी यदि आप पता रखेंगे तो आपका fundamental analysis बहुत अच्छा होगा। आप ध्यान से समझिएगा, इतने सारे एपिसोड में हम कभी इंडिकेटर दिखाते थे, कभी कैंडल दिखाते थे, कभी कोई पैटर्न बताते थे, लेकिन आज के एपिसोड में आपने देखा होगा हमने इन किसी भी चीजों पर बात नहीं की। हमने एक नया डायमेंशन खोला है STOCK MARKET को पढ़ने का और उसे समझने का। लाइफ में हमेशा याद रखिएगा कि यदि आपको कभी भी जीवन में आगे बढ़ना है तो हर एक फैक्टर पर यदि आप काम करेंगे तो आप उतनी ज्यादा ग्रोथ करेंगे। तो टेक्निकल एनालिसिस तो कर ही सकते हैं आप, लेकिन fundamental analysis भी करेंगे तो आपको बहुत मजा आएगा और ज्यादा रिसर्च करके आप शेयर को खरीद पाएंगे। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। यदि अभी तक नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। और सबसे मजेदार बात कि एक मई से जो है हमारी मेन क्लासेस शुरू हो रही हैं और जिस भी भाई बहन को हमारी मेन क्लासेस को ज्वाइन करना है तो वो कर सकते हैं। अभी ऑफर चल रहा है, थ्री ट्रिपल नाइन जो है इसका प्राइस है। बहुत ही कम प्राइस में हम बहुत सारी चीजें सिखाते हैं यहाँ पर। और सबसे मजेदार बात यह है, लाइव रोज डेढ़ से दो घंटे आते हैं और सिर्फ STOCK MARKET के बारे में बात नहीं करते, आपकी हेल्थ, आपका मेंटल पीस, आपके इमोशनल इंटेलिजेंस, मेडिटेशन, बहुत सारी चीजों के ऊपर बात करते हैं। तो यदि ज्वाइन करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाइए और इन क्लासेस को ज्वाइन कीजिए। अगली क्लास में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।